Hello everyone, welcome back to Current Affairs by Ravi YouTube channel and this is Aditi. आज की वीडियो में जो है हम Current Affairs का एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। टॉपिक का नाम है चर्चित महिलाएं 2023 और फ्रेंड्स इसमें जो है जन टू दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं। ऑलमोस्ट 70 क्वेश्चन जो है हम एमसीक्यू के थ्रू डिस्कस करेंगे, जिसमें कि इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी इंक्लूडेड रहेंगे। बाकी के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको वन लाइनर की फॉर्मेट में कवर करवाऊंगी। तो कंप्लीट वीडियो है ये और आपकी एग्जाम में इस वीडियो से जो है क्वेश्चन देखने को मिलेगा इस टॉपिक से चर्चित महिलाएं। जानेंगे कि कौन कौन सी महिलाएं हैं जो कि 2023 में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही हैं, या फिर जिन्हें किसी बड़े पद पे जो है नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल टॉपिक है आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं हमारे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन आपका है फ्रेंड्स, 33वें व्यास सम्मान 2023 से जो है वो किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर आपका रहेगा option number A, Pushpa Bharti जो है फ्रेंड्स, इन्हें 33वें व्यास सम्मान 2023 से सम्मानित करा गया है। अगर वहीं बात करें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की इस क्वेश्चन से रिलेटेड, तो देखिए प्रसिद्ध हिंदी लेखिका हैं पुष्पा भारती और इन्हें मिला है 33वां व्यास सम्मान। ठीक है फ्रेंड्स, इन्हें जो है इनके संस्मरण यादें यादें और यादें के लिए जो है 2023 का व्यास सम्मान देने की जो है वो घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय table tennis federation foundation governing board में नियुक्त होने वाली जो पहली भारतीय महिला बनी है वो कौन बनी है? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? Option number B, Vita Dani जो है फ्रेंड्स, ये अंतर्राष्ट्रीय table tennis federation foundation governing board में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय महिला आयोग की जो पूर्व अध्यक्ष हैं उनका हाल ही में निधन हो गया है, इनका क्या नाम था? तो राइट आंसर इसका रहेगा friends option number C, doctor V Mohini Giri जो है फ्रेंड्स, ये जो है ये राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष थी और इन्हें इनका जो है अभी रिसेंट में ही देहांत हो गया है। अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें इस क्वेश्चन से रिलेटेड, तो देखिए राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष पद्मना भूषण डॉक्टर वी मोहिनी गिरी का जो है 86 ईयर्स की आयु में जो है निधन हुआ है और महिलाओं के अधिकारों के क्षेत्र में उनके प्रयासों के लिए फ्रेंड्स इन्हें जो है 2007 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, ये आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखना है। डॉक्टर गिरी जो है इन्होंने 1995 से 1998 तक जो है राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष पद पर जो थी ये कार्यरत थी। नेक्स्ट देखिए, नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से जो है वो किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए रहेगा आपका, नरगिस मोहम्मदी जो कि ईरान की हैं फ्रेंड्स, इन्हें जो है नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा।
नॉर्वेजियन नोबेल समिति द्वारा 2023 का जो नोबेल शांति पुरस्कार है ये ईरानी कार्यकर्ता नरगिस मोहम्मदी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो miss universe 2023 का खिताब किसने जीता है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। राइट आंसर आपका रहेगा friends option number A, Sheynnis Palacios जो हैं फ्रेंड्स इन्होंने miss universe 2023 का टाइटल जो है वो जीत लिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो निकारागुआ की है शेनिस प्लासियोस, इन्होंने जो है 72 नंबर की ये मिस यूनिवर्स बनी है और ये जो है ये ये खिताब जीतने वाली निकारागुआ की पहली महिला बन गई हैं। नेक्स्ट देखिए, भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद की जो पहली महिला महानिदेशक है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? Right answer option number A रहेगा आपका। कंचन देवी जो हैं ये ICFRE की पहली महिला महानिदेशक बन गई हैं। नेक्स्ट देखिए, महिला फैशन ब्रांड जिसका नाम है W, इसने जो है किस भारतीय अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है? Right answer option number D रहेगा अनुष्का शर्मा। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन में जो है आपको साथ साथ में इमेजेस भी शो करवाई जा रही हैं ताकि आपको क्वेश्चन जो है और अच्छे तरीके से क्लियर हो सके, क्योंकि इमेजेस के थ्रू अगर आप कोई भी चीज़ देखते हैं तो वो काफ़ी लंबे समय तक जो है आपको याद रहती हैं। और क्वेश्चंस का लेवल देख के आपको पता चलना चाहिए कि इसमें जो है कितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इंक्लूड करे गए हैं, इसलिए आपको आपके एग्जाम से पहले ये एक वीडियो ज़रूर देख के जानी है चर्चित महिलाओं की, ठीक है। चर्चित महिलाओं से जुड़ा क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा, इसलिए ये आपने कंप्लीट वीडियो देखनी है बिना स्किप किए हुए। तो इसी के साथ अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो सरस्वती सम्मान 2022 जो है इससे किसे सम्मानित करा गया? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स, शिव शंकरी जी को जो है सरस्वती सम्मान 2022 से सम्मानित करा गया है। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े। तो तमिल लेखक लेखिका हैं ये शिव शंकरी जी, ठीक है। इन्हें जो है 2019 के संस्मरण सूर्यवंशम के लिए जो है सरस्वती सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाएगा। सरस्वती सम्मान जो है फ्रेंड्स ये के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला साहित्य पुरस्कार है और ये सम्मान जो है ये प्रतिवर्ष भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्ज भाषाओं की में प्रकाशित उत्कृष्ट साहित्य कृति को जो है वो दिया जाता है। सरस्वती सम्मान का आरंभ हुआ था 1991 में और पहला सरस्वती सम्मान जो है फ्रेंड्स ये मिला था हिंदी के साहित्यकार डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी को, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। नेक्स्ट है कि आपका क्वेश्चन, दुनिया की जो सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बनी गई है वो कौन बनी है? तो राइट आंसर इसका रहेगा आपका option number C, Sheikh Hasina जो है फ्रेंड्स ये जो है दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बन गई हैं।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना 76 वर्ष की आयु में बांग्लादेश के इतिहास में जो है सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, तो राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष का हाल ही में निधन हो गया है, इनका क्या नाम था? राइट आंसर इसका रहेगा आपका option number C, doctor V Mohini Giri. जी ये क्वेश्चन जो है हमने ऊपर ही डिस्कस करा, ये मिस प्रिंट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से जो है वो किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर आपका रहेगा फ्रेंड्स इसका option number D, Claudia Goldin, जो कि अमेरिका की हैं, इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो है नोबेल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। आइए जानते हैं कि इन्हें ये अवार्ड क्यों मिला है। तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय की प्रोफेसर हैं क्लोडिया गोल्डिन और इन्हें जो है इनके शोध के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल अवार्ड मिला है। और ये शोध जो है फ्रेंड्स ये श्रम बाजार में स्त्री और पुरुष के बीच भेदभाव संबंधी समझ को जो है वो बेहतर बनाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, चिकित्सा के क्षेत्र में किस महिला को जो है वो नोबेल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? Option number C, Katalin Kariko, जो कि हंगरी की है फ्रेंड्स, इन्हें जो है चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड मिला है 2023 का। फ्रेंड्स जो चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड मिला 2023 का, ये मिला है दो जनों को, ठीक है। एक तो है कैटलिन कारिको और दूसरी, दूसरे हैं ड्रू वीसमैन, ठीक है। विमेंस में मिला है कैटलिन कारिको को और मेंस में मिला है ड्रू वीसमैन को। और आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ। तो कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट में नोबेल असेंबली ने फिजियोलॉजी या मेडिसिन में 2023 का जो नोबेल पुरस्कार है ये संयुक्त रूप से कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन को न्यूक्लियोसाइड वैध संशोधनों से संबंधित उनकी खोजों के लिए देने का फैसला किया है, जिसने कि कोविड नाइन्टीन के खिलाफ प्रभावी एमआरएनए टीकों के विकास को जो है वो सक्षम किया था। तो इस चीज़ के लिए इन्हें मिला है ये अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग द्वारा U W W W rising star of the year जो है वो किस महिला खिलाड़ी को चुना गया? Right answer option number A रहेगा फ्रेंड्स आपका अंतिम पंघाल को। भारतीय पहलवान अंतिम पंघाल को खेल की वैश्विक शासी निकाय यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग द्वारा जो है महिलाओं के बीच वर्ष का उभरता सितारा जो है फ्रेंड्स वो नामित किया गया है। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष जो बन गई हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो option number B right answer रहेगा इस क्वेश्चन का आपका पीटी उषा, जो कि एथलीट हैं फ्रेंड्स, ये आईओए की पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं। देखिए क्वेश्चन में बात आई है आईओए की। IOA stands for Indian Olympic Association, जिसकी स्थापना हुई थी 1927 में और इसके मुख्यालय जो है फ्रेंड्स ये नई दिल्ली में स्थित है।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बनी है वो उनका क्या नाम है? Right answer option number A रहेगा आपका जया वर्मा सिन्हा जो है फ्रेंड्स ये रेलवे बोर्ड की जो है पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर करते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े। तो इंडियन रेलवेज की बात आई है हमारे क्वेश्चन में। देखिए इंडियन रेलवेज की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 16 अप्रैल 1853 को। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और करंट में जो हमारे रेलवे मिनिस्टर हैं फ्रेंड्स उनका नाम है अश्विनी वैष्णव। देखिए क्वेश्चन में हम काफ़ी सारा जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी कवर कर रहे हैं, तो आपने वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना है क्योंकि आपका लाइक और शेयर ही है जो हमें मोटिवेट करेगा नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग की कमान संभालने वाली पहली महिला आईएफएस अफसर जो बनी है वो कौन बनी? Right answer is option number A Geetika Srivastava. Next आपका important question, Miss Diva Universe 2023 का जो खिताब है फ्रेंड्स की किसने जीता? तो ये आपका जीता है श्वेता शारदा ने। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की जो पहली महिला अध्यक्ष बनी है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? राइट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर सी आपका रवनीत कौर। सीसीआई की फुल फॉर्म होती है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया और जिसकी की स्थापना की गई थी फ्रेंड्स 14 अक्टूबर 2003 को। मुख्यालय की बात करें तो सीसीआई के मुख्यालय जो हैं ये नई दिल्ली में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 में सूरीनाम के सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है Grand Order of the Chain of the Yellow Star से सम्मानित होने वाली जो पहली भारतीय महिला बनी है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो right answer option number C रहेगा द्रौपदी मुर्मू जी, जो कि हमारी करंट में प्रेसिडेंट है। इन्हें जो है 2023 में सूरीनाम के सर्वोच्च सम्मान Grand Order of the Chain of the Yellow Star से सम्मानित किया गया है और ये जो है इस अवार्ड से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है। सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्र की प्रसाद संतोखी ने जो है मजबूत द्विपक्षीय संबंधों के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को फ्रेंड्स जो है इस सम्मान से सम्मानित किया है। नेक्स्ट देखिए, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन की नई मुख्य अर्थशास्त्री जो बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number A है आपका क्लेयर लोम्बार्डिली जो है फ्रेंड्स ये आर्थिक सहयोग और विकास संगठन की नई मुख्य अर्थशास्त्री जो है वो बन गई हैं। देखिए क्वेश्चन में बात आई है OECD की। अगर बात करें इसकी फुल फॉर्म की तो इसकी फुल फॉर्म है Organisation for Economic Cooperation and Development, जिसकी की स्थापना करी गई थी 30 सितंबर 1961 को और इसके मुख्यालय जो है ये पेरिस में है। नेक्स्ट है, miss universe 2022 का जो खिताब है वो किसने जीता? Right answer option number D रहेगा आर बोनी गैब्रियल, जो कि अमेरिका की है फ्रेंड्स, इन्होंने miss universe 2022 का टाइटल जीता है।
आइए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े। तो मिस यूनिवर्स जो कि 2022 में हुआ फ्रेंड्स, तब इसका कौन सा संस्करण आयोजित हुआ? इकहत्तरवां। और अब 2023 में इसका बहत्तरवां संस्करण जो है वो आयोजित करा गया था, जिसमें कि शैनिस प्लासियोस जो है वो विनर रही हैं। मिस यूनिवर्स 2021 की अगर हम बात करें तो उनका नाम था हना संधू, जो कि इंडिया से बिलोंग करती हैं। और जो दुनिया की पहली मिस यूनिवर्स थी फ्रेंड्स, उनका नाम था अर्मी कुसेला, जो कि फिनलैंड की थी और 1952 में इन्हें जो है मिस यूनिवर्स चुना गया था। नेक्स्ट है, चंद्रमा की परिक्रमा करने वाली दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री जो बनी है वो कौन बनेगी? Right answer option number A है आपका क्रिस्टीना क्रोच जो है फ्रेंड्स, ये चंद्रमा की परिक्रमा करने वाली दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनेगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी जो है वो कौन बनी? Right answer option number A रहेगा दीपिका मिश्रा जो हैं ये वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बनी है। फ्रेंड्स राजस्थान की है दीपिका और इन्हें जो है मध्य प्रदेश में बाढ़ राहत अभियान के दौरान प्रदर्शित असाधारण साहस के कार्य के लिए जो है वायुसेना पदक से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, सिक्सटी नाइन्थ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड है वो किसने जीता? Right answer option number C है आपका, दोनों ए एंड बी। तो आलिया भट्ट और कृति सेनन को सिक्सटी नाइन्थ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री चुना गया। फ्रेंड्स आलिया भट्ट को जो है इनकी मूवी गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए ये अवार्ड मिला और वहीं कृति सेनन को इनकी मूवी मिमी के लिए ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट देखिए, सुखोई लड़ाकू विमान थर्टी एम के आई उड़ाने वाली भारत की जो पहली महिला पायलट बनी है वो कौन बनी है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का आपका रहेगा friends option number C, Avani Chaturvedi. Next देखिए, संयुक्त राष्ट्र को तीन बार संबोधित करने वाली भारत की सबसे पहली और सबसे कम उम्र की जो महिला बनी है वो कौन बनी है? राइट आंसर क्या है आपका? Option number A, Deepika Deswal जो हैं ये संयुक्त राष्ट्र को तीन बार संबोधित करने वाली फ्रेंड्स भारत की पहली और सबसे कम उम्र की महिला बन गई हैं। क्वेश्चन में बात आई है यूएन की, यानी कि यूनाइटेड नेशंस की, तो इसके बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दूं। इसकी स्थापना हुई थी फ्रेंड्स 24 अक्टूबर 1945 को और मुख्यालय इसके जो है वो न्यूयॉर्क में स्थित है। करंट में जो इसके सदस्य देश हैं वो हैं 193 और अध्यक्ष जो हैं वो हैं एंटोनियो गुटेरस। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से जो है वो किसे सम्मानित किया गया? Right answer option number C है आपका आलिया मीर जो है फ्रेंड्स, इन्हें वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है।
अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें इस क्वेश्चन से जुड़े तो देखिए जो आलिया मीर हैं ये जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं और इनको ये अवार्ड जो है ये वन्य जीव संरक्षण के सभी पहलुओं में उनकी उपलब्धियों के लिए प्रदान किया गया है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नासा की जो पहली महिला विज्ञान प्रमुख बनी है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? Right answer option number C रहेगा, निकोला फोक्स जो है ये नासा की पहली महिला विज्ञान प्रमुख बन गई हैं। नासा की फुल फॉर्म होती है national aeronautics and space administration, जिसकी स्थापना हुई थी 29 जुलाई 1958 को और मुख्यालय इसके जो हैं वो हैं वॉशिंगटन डीसी में। फ्रेंड्स जो करंट में नासा के अध्यक्ष हैं उनका नाम है बिल नेल्सन। नेक्स्ट है कि आपका question, ICC men's T twenty I cricket में अंपायर बनने वाली जो पहली महिला बनी है उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? Option number C, Kim Cotton जो कि न्यूजीलैंड की हैं। ये जो है फ्रेंड्स ये ICC men's T twenty I cricket में अंपायर बनने वाली पहली महिला बन गई हैं। नेक्स्ट है कि आपका क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी जो बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number B रहेगा, शालिजा धामी जो है फ्रेंड्स ये भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी बनी है। शालिजा धामी जो है ये पश्चिमी क्षेत्र में मिसाइल स्क्वाड्रन की कमान जो है वो संभालेंगी। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं तो table tennis federation of India यानी कि टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष जो बनी है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer option number A रहेगा आपका मेघना अहलावत। टीटीएफआई की फुल फॉर्म होती है table tennis federation of India, जिसकी स्थापना हुई थी 1926 में और नई दिल्ली में इसके जो है हेडक्वार्टर्स लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर जो बनी है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? Right answer option number A रहेगा लॉन्स नायक मंजू जो है फ्रेंड्स ये जो है ये भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर बनी है। नेक्स्ट देखिए, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ की विदेशी परियोजना तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी जो बनी है वो कौन बनी है? Right answer option number D रहेगा आपका कैप्टन सुरभि जखमोला जो है फ्रेंड्स ये बीआरओ की विदेशी परियोजना में तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी बन गई है। कैप्टन जखमोला को भूटान में जो है बीआरओ की ओर से चलाए जा रहे प्रोजेक्ट दंतक के लिए जो है फ्रेंड्स वो तैनात किया गया है। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, मिस अर्थ इंडिया 2023 का जो टाइटल है फ्रेंड्स ये किसने जीता? Right answer option number B रहेगा प्रियान सेन जो है फ्रेंड्स इन्होंने मिस अर्थ इंडिया 2023 का जो टाइटल है वो जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगातार ICC player of the month का पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला क्रिकेटर जो बनी है उनका क्या नाम है? Option number D right answer रहेगा एशले गार्डनर जो कि ऑस्ट्रेलिया की है फ्रेंड्स ये लगातार ICC player of the month का पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं।
नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, इन्वेस्ट इंडिया की नई प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी और सीईओ जो हैं वो कौन बनी? Right answer option number B रहेगा निवृत्ति रॉय जो हैं फ्रेंड्स ये इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ बन गई हैं। इन्वेस्ट इंडिया की जो फ्रेंड्स स्थापना है ये हुई थी 2009 में और इसके मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसका नाम क्या है, Chevalier de la Legion d'Honneur 2023 जो है ये किस भारतीय को इससे सम्मानित किया गया है? Right answer option number C रहेगा किरण नादर को। कला संग्रहकर्ता किरण नादर को जो है भारत में फ्रांस के राजदूत इमैनुअल लेनिन ने Chevalier de la Legion d'Honneur जो है फ्रेंड्स इससे सम्मानित करा है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, नागालैंड राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला सांसद जो बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number D रहेगा आपका फांगनोन कोन्याक जो है फ्रेंड्स ये नागालैंड राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला सांसद बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो लग्जरी फैशन ब्रांड जिसका नाम है गुच्ची, इसकी जो पहली भारतीय वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number C रहेगा आलिया भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मेटा इंडिया की नई प्रमुख और उपाध्यक्ष कौन बनी? Right answer is option number A Sandhya Devanathan जो है ये मेटा इंडिया की नई प्रमुख और उपाध्यक्ष जो है वो बन गई हैं। मेटा जो है फ्रेंड्स इसका पुराना नाम था फेसबुक और इसकी स्थापना हुई थी 2004 में। मुख्यालय जो है इसके वो कैलिफोर्निया में है और करंट में जो यहाँ के सीईओ हैं उनका नाम है मार्क जुकरबर्ग। नेक्स्ट देखिए, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री जो बनी है वो कौन बनी है? Right answer option number A रहेगा जॉर्जिया मेलोनी जो है फ्रेंड्स ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बन गई है। क्वेश्चन में बात आई है इटली कंट्री की, तो इटली जो है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है और यहाँ की कैपिटल है रोम। इटली की जो करेंसी है फ्रेंड्स उसका नाम है यूरो और इटली के जो करंट में राष्ट्रपति हैं उनका नाम है सर्जियो मैतरेला। नेक्स्ट देखिए, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? Right answer option number A रहेगा आपका आशा भोसले जी को जो है लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो है ये महान गायिका लता मंगेशकर जी की स्मृति और सम्मान में स्थापित किया गया था, जिनका कि फरवरी 2022 में फ्रेंड्स 92 इयर्स की आयु में जो है वो निधन हुआ था। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2023 में जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड है वो किसने जीता? Right answer option number A रहेगा आपका आलिया भट्ट ने।
नेक्स्ट देखिए, तेलंगाना की जो पहली महिला मुख्य सचिव है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? तो right answer option number C रहेगा आपका, शांति कुमारी जो है ये तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। नेक्स्ट देखिए, न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी की जो नई प्रमुख बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number B रहेगा आपका, डिल्मा रूसेफ जो है ये एनडीबी की नई प्रमुख बन गई हैं। एनडीबी का जो फुल फॉर्म होता है ये होता है न्यू डेवलपमेंट बैंक। एनडीबी की स्थापना करी गई थी फ्रेंड्स 15 जुलाई 2014 को। मुख्यालय इसके जो है वो चीन के शंघाई में है और इसके संस्थापक कौन है? ब्रिक्स ग्रुप द्वारा इसकी स्थापना करी गई है। नेक्स्ट देखिए, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव जो बनी है उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Celeste Saulo जो है फ्रेंड्स ये डब्ल्यूएमओ की पहली महिला महासचिव बन गई हैं। डब्ल्यूएमओ की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 23 मार्च 1950 को। मुख्यालय इसके जो है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है और करंट में जो है 193 देश इसके सदस्य देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख जो बन गई है उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Lisa Franchetti जो है फ्रेंड्स ये अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख बन गई हैं। तो क्वेश्चन में बात आई है संयुक्त राज्य अमेरिका की। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका से रिलेटेड। तो इसकी राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। करेंसी क्या है? तो अमेरिकी डॉलर यहाँ की करेंसी है और यहाँ के जो फोर्टी सिक्स नंबर के राष्ट्रपति हैं उनका नाम है जो बाइडेन। करंट में जो यहाँ के उपराष्ट्रपति हैं फ्रेंड्स उनका नाम है कमला हैरिस। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की जो पहली महिला महानिदेशक बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number B रहेगा आपका, एमी पोप जो हैं ये संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला महानिदेशक बन गई हैं। प्रवासन के जो लिए जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है इसका गठन हुआ था सिक्स दिसंबर 1951 को। अगर वहीं बात करें इसके मुख्यालय की तो फ्रेंड्स इसके मुख्यालय जो है ये स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है और इसकी सदस्यता जो है 2023 में इसके 175 जो है सदस्य देश हैं। नेक्स्ट है, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी की जो नई महिला महानिदेशक बनी है उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, रश्मि शुक्ला जो है ये एसएसबी की नई महिला महानिदेशक बन गई है। फ्रेंड्स एसएसबी स्टैंड्स फॉर सशस्त्र सीमा बल, जिसकी स्थापना हुई थी 20 दिसंबर 1963 को और मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, वोडाफोन समूह की जो नई सीईओ बनी है उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Margherita Della Valle. Option number A जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। वोडाफोन ग्रुप की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, आइए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताती हूँ इस क्वेश्चन से रिलेटेड। तो स्थापना वोडाफोन ग्रुप की हुई थी 16 सितंबर 1991 को। अगर वहीं बात करें इसके मुख्यालय की, इसके मुख्यालय जो है फ्रेंड्स ये इंग्लैंड में है और इसके संस्थापक कौन कौन थे? अर्नेस्ट हैरिसन और गैरी कप द्वारा जो है इसकी स्थापना करी गई थी।
नेक्स्ट देखिए, 2023 में लीपजिग बुक पुरस्कार जो है ये किसने जीता है? Right answer option number A है आपका मारिया स्टेपानोवा जो हैं इन्होंने 2023 में लीपजिग बुक पुरस्कार जीता है। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए, रूसी मूल की लेखिका है मारिया स्टेपानोवा और इन्हें उनकी कविता संग्रह गर्ल्स विदाउट क्लोथ्स के लिए वर्ष 2023 में प्रतिष्ठित लीपजिग बुक पुरस्कार जो है प्राइज फॉर यूरोपियन अंडरस्टैंडिंग से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट आपका question, social media platform Twitter की जो नई सीईओ बनी है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो option number A right answer रहेगा लिंडा जाकारिनो जो हैं ये ट्विटर की नई सीईओ बन गई हैं। क्वेश्चन में बात आई है ट्विटर की, तो ट्विटर की स्थापना हुई थी फ्रेंड्स 21 मार्च 2006 को और मुख्यालय इसके कैलिफोर्निया में है। नेक्स्ट देखिए, फेमिना miss india 2023 का जो खिताब है वो किसने जीता? Right answer option number C रहेगा आपका नंदिनी गुप्ता ने। नंदिनी गुप्ता जो है ये भारत की फिफ्टी नाइन्थ नंबर की मिस इंडिया बनी है और miss india 2022 का जो टाइटल है फ्रेंड्स ये जीता था सिन्नी शेट्टी ने। नेक्स्ट देखिए, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास ज़ांज़ीबार परिसर की जो पहली महिला निदेशक बनी है उनका क्या नाम है? Right answer option number A रहेगा आपका प्रीति अघलायम। आईआईटी मद्रास अंतर्राष्ट्रीय परिसर शुरू करने वाला भारत का जो है पहला आईआईटी बन गया है जो कि तंजानिया के ज़ांज़ीबार में बन रहा है। नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राष्ट्र में भारत की जो पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि के रूप में जो है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया गया? तो वो करा गया है रुचिरा कंबोज को। Option number A correct answer रहेगा। नेक्स्ट देखिए, ऑस्कर पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो अवार्ड है वो जीतने वाली पहली एशियाई महिला कौन बनी? तो right answer option number C है आपका फ्रेंड्स मिशेल जो, जो कि हांगकांग की है, ये जो है ये ऑस्कर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड जीतने वाली जो है पहली एशियाई महिला बन गई है और 2023 का इन्हें ऑस्कर अवार्ड मिला है। इन्हें फ्रेंड्स इनकी movie the everything everywhere all at once जो है इसके लिए ये अवार्ड मिला है। नेक्स्ट देखिए, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन करने वाली एशिया की जो पहली महिला लोको पायलट है वो कौन बनी है? Right answer option number C रहेगा आपका सुरेखा यादव जो है ये वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन करने वाली पहली जो है एशिया की पहली महिला लोको पायलट बन गई हैं। नेक्स्ट देखिए, 2023 में global Indian icon of the year award से जो है वो किसे सम्मानित किया गया? Right answer option number B रहेगा आपका मैरी कॉम को।
नेक्स्ट है, पैरा तीर अंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 में रजत पदक जीतने वाली जो दुनिया की पहली महिला आर्मलेस तीर अंदाज बनी है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Sheetal Devi. Option number B जो है करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। Next question, media company the Hindu group publishing private limited की जो नई अध्यक्ष बनी है उनका क्या नाम है? राइट आंसर आपका रहेगा इस क्वेश्चन का option number D, Nirmala Laxman जो है फ्रेंड्स, ये media company the Hindu group publishing private limited की नई अध्यक्ष बन गई है। Hindu group publishing private limited जो है इसकी स्थापना हुई थी 1878 में और इसके मुख्यालय जो है ये चेन्नई में स्थित है। नेक्स्ट है, forty fifth European essay prize for life time achievement award 2023 से किस भारतीय लेखिका को सम्मानित किया गया है? Right answer option number B रहेगा आपका अरुंधति रॉय को। अरुंधति रॉय जो है फ्रेंड्स, इन्हें ये सम्मान 2021 में प्रकाशित आज़ादी नामक निबंध संकलन के फ्रेंच अनुवाद के लिए दिया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, मिजोरम की जो पहली महिला कैबिनेट मंत्री बनी है उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लाल रिनपुई जो है फ्रेंड्स, ये मिजोरम की पहली महिला कैबिनेट मंत्री बन गई हैं। लाल रिनपुई जो है इन्हें स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, समाज कल्याण एवं आदिवासी मामले, महिला एवं बाल विकास और पर्यटन विभाग का जो है प्रभार दिया गया है। लाल रिनपुई जो है फ्रेंड्स, ये जोराम पीपल्स मूवमेंट पार्टी से संबंधित है। पार्टी भी कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है, इसको आपको पता होना चाहिए कि वो जो है किस पार्टी से बिलोंग करता है, ठीक है। कई बार पूछ लिया जाता है कि जो अभी रिसेंट में काफ़ी सारे सीएम्स चेंज हुए हैं, जैसे कि जो राजस्थान के सीएम बने हैं तो वो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, इसलिए आपको पार्टीज भी पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भारत की जो पहली महिला एडजुटेंट कमांडर बनी है फ्रेंड्स, वो कौन बनी? Right answer option number C रहेगा आपका, मनीषा पाड़ी जो है ये भारत की पहली महिला एडजुटेंट कमांडर बनी है। ओडिशा की IAF sky driver leader Manisha Padhi को भारत की पहली महिला एडजुटेंट कमांडर नियुक्त किया गया। मिजोरम के राज्यपाल जिनका नाम है डॉक्टर हरि बाबू कंबमपति, इन्होंने जो है इन्हें एडीसी नियुक्त किया है और भारत में एडी एडीसी जो है ये एक सम्मान की उपाधि है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष जो बनी है उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, Ravneet Kaur. भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, कौन सी महिला राजस्थान की जो है नई उप मुख्यमंत्री बनी है? Right answer option number B रहेगा फ्रेंड्स आपका, दिया कुमारी जो है ये राजस्थान की नई उप मुख्यमंत्री बनी है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो राजस्थान है इसके दो नए उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, एक बने हैं प्रेम चंद बैरवा, ठीक है, या उनकी इमेज है, दूसरी बनी है दिया कुमारी। और ये जो है ये महिला बनी है, इसलिए आप महिलाओं से रिलेटेड क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, WHO के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के अगले क्षेत्रीय निदेशक के रूप में जो है वो किसे चुना गया? Right answer option number B रहेगा आपका, साइमा वाजिद को। नेक्स्ट है, प्रौद्योगिकी कंपनी हेवलेट पैकार्ड यानी कि एचपी की ने भारतीय बाजार के लिए वरिष्ठ उपाध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में जो है वो किसे चुना है? इसका right answer option number A है आपका, इप्सिता दास गुप्ता जो है फ्रेंड्स, इन्हें एचपी ने जो है भारतीय बाजार के लिए वरिष्ठ उपाध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। एचपी जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना करी गई थी 1 जनवरी 1939 को। एचपी के जो मुख्यालय है ये कैलिफोर्निया में लोकेटेड है और सीईओ करंट में है एनरिक लोरेस। नेक्स्ट देखिए, भेल औद्योगिकी प्रणाली एवं उत्पाद की जो नई निदेशक बनी है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो जो नई डायरेक्टर बन गई हैं भेल की फ्रेंड्स, उनका नाम है Vani Verma. Option number C जो है करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, ब्रिटेन के इंस्टीट्यूट ऑफ सिविल इंजीनियर्स के अध्यक्ष पद के लिए निर्वाचित होने वाली भारतीय मूल की पहली महिला जो है वो कौन बनी? राइट आंसर आपका रहेगा friends option number A, professor Anusha Shah. Friends next question पे जाने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी। जो हमारी लास्ट 11 मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ है वो लॉन्च हो चुकी है, जिसमें कि आपको लास्ट 11 मंथ्स के सभी Current Affairs के क्वेश्चन मिलेंगे टॉपिक वाइज, ठीक है। अगर आपको बाई करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.ravibooks.pdf.com के नाम से है। इसी के साथ आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है, जो हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ है फ्रेंड्स, वो भी लॉन्च हो चुकी है, जिसमें कि प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन जो है वो इंक्लूड करे गए हैं और इसमें वही क्वेश्चन रिपीट करे गए हुए हैं जो क्वेश्चन की एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं, वही क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं। अगर आपको दोनों ही पेड पीडीएफ बाई करनी है तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। दोनों पेड पीडीएफ के मैं जो है लिंक्स आपको वहाँ पे दे दूंगी, आप वहाँ से इजीली इनको बाई कर सकते हैं और अपने exam की प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में भी आपको मैं पिन कर दूंगी इन दोनों के लिंक्स, आप वहां से भी इन्हें बाई कर सकते हैं। तो अपने exam से पहले इन दोनों पेड पीडीएफ्स को ज़रूर बाई करिएगा और अपने अपकमिंग एग्जाम्स को जो है इजीली क्रैक करिएगा। फ्रेंड्स ये तो थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चर्चित महिलाओं से रिलेटेड, ठीक है, जो कि हमने एमसीक्यू फॉर्म में देखे 69 क्वेश्चन। अब मैं आपको अन्य जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको वन लाइनर फॉर्म में करवाऊंगी, ठीक है। तो देखिए, नाडा ने प्रतिबंधित एनोबॉलिक एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड ड्रोस्तानोलोन के लिए जो है किस भारतीय भारोत्तोलक खिलाड़ी पर 4 साल का प्रतिबंध लगाया? Right answer is Sanjeeta Chanu पर। मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का जो खिताब है वो किसने जीता? तो वो आपका जीता है माधुरी पटले ने। नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश की पहली महिला आईपीएस अधिकारी बनी है जो, उनका क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा तेंजिंग यांग की। नेक्स्ट इज, आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की जो नई प्रधान महानिदेशक बनी है उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का है डॉक्टर वसुधा गुप्ता। डॉक्टर वसुधा गुप्ता जो हैं ये आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की जो है नई प्रधान महानिदेशक बन गई हैं।
नेक्स्ट देखिए, 2023 में फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप खेलने वाली जो सबसे कम उम्र की खिलाड़ी बनी उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है कैसी फेयर। 2023 में लगातार दूसरा अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप जीतने वाली भारत की जो पहली महिला पहलवान है वो कौन बनी? तो वो बनी फ्रेंड्स अंतिम पंगाल। नेक्स्ट देखिए, डिवाइन मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? Right answer is Praveena Anjana ने। नेक्स्ट है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली जो पहली महिला अधिकारी बनी उनका क्या नाम है? राइट आंसर आपका रहेगा इसका कैप्टन शिवा चौहान। नेक्स्ट है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान की पहली महिला फील्ड निदेशक कौन बनी? Right answer is doctor Sonali Ghosh. Last question आज की वीडियो का, इसके बाद टू क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है राइट करके कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो देखिए क्वेश्चन है आपका, ब्रिटिश एकेडमी फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसने जीता? तो ये अवार्ड जीता है जुआना स्कैनलोन ने उनकी फिल्म तार के लिए। तो ये थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चर्चित महिलाओं से जुड़े हुए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और क्वेश्चन जो है आपको इजीली सभी लर्न हो चुके होंगे अभी इसी वीडियो के अंतर्गत। अब मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूँगी जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका टेस्ट का है, नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित करा गया? फोर ऑप्शन आपके पास है, राइट आंसर कमेंट सेक्शन में आपने बताना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन टेस्ट का है, दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली जो महिला प्रमुख बनी है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में लिख देना है। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो कंप्लीट होती है। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.